नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं कि अब Tux Paint के अंदर कोई भी प्री सेव्ड image, जैसे आपके पास कोई image है तो वो कैसे insert कर सकते हैं, कैसे उसको यूज कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप गाइड, कैसे कैसे बनाना है, कैसे insert करना है। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। बेल आइकन दबाएं ताकि नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने वो फ़ोटो खोलना है जो जो फ़ोटो आपको insert करना है। सपोज हमने ये फ़ोटो ले लिया है। सबसे पहले इसको आपको पेंट के साथ में ओपन करना, ओपन विद कर लेना है पेंट के साथ में। माइक्रोसॉफ्ट पेंट जो आपका डिफ़ॉल्ट एप्लीकेशन है उसमें ओपन कर लेना है। ओपन कर लिया, अब इसको सेव एज करना है। और सेव एज करने के लिए सेव एज करने के लिए आपको ध्यान रखना है कि आपको पीएनजी में सेव एज करना है, पीएनजी फॉर्मेट में। तो हमने पीएनजी सेलेक्ट कर लिया। अब हमें क्या करना है कि उसके बाद करना है आपको सबसे पहले अपना, सबसे पहले आपका सी ड्राइव खोलना है जिसमें आपका ऐप और Windows इंस्टॉल है। उसके बाद यहाँ से यूजर्स में जाना है और जो भी आपका डिफ़ॉल्ट यूजर उसमें जाना है। तो यहाँ आपको चेक करना है कि आपका हिडन फाइल ऑन होना चाहिए। और उसके बाद हिडन फाइल ऑन होने के बाद आपको दिखेगा एक ऐप डाटा, यहाँ जाना है। ऐप डाटा के अंदर में रोमिंग के अंदर आपको Tuxpaint मिलेगा, इसमें सेव्ड image, और यहाँ आपको फाइल सेव कर लेना है। तो जैसे ही मैंने यहाँ सेव कर लिया, अब आइए देखते हैं कि हम इसको ओपन कैसे कर सकते हैं Tux Paint में। तो हमने Tux Paint खोल लिया है। अब आपने ओपन करना है। ओपन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, ये आपका जो हमने image सेव किया था Tux Paint में, जो आपको लोकेशन मैंने जैसे बताया था, ये आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं। और उसके बाद जो भी एडिटिंग इसके साथ करना चाहे वो कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। हमारे साथ जुड़े रहें और हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।